Hi friends, cookwithNishu में आप सभी का स्वागत है। जैसे कि आप जानते हैं, आज हम बनाने वाले हैं आलू मसाला पूड़ी। ये बहुत इंस्टेंट बनते हैं और बहुत ही यम्मी होते हैं। आप इसे अचार से, दही से, चटनी से, किसी से भी खा सकते हैं। बड़े और बच्चों सभी को पसंद आएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने ले लिया है एक बाउल में गेहूं का आटा, इसे मैंने अच्छे से चाल के ले लिया है। फिर इसके बाद मैं ले रही हूँ हल्दी पाउडर, फिर मैं ले रही हूँ यहाँ पे मिर्च पाउडर, फिर मैं ले रही हूँ धनिया पाउडर, फिर इसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ गरम मसाला और अमचूर पाउडर, इसे भी हम इसमें डाल देंगे। फिर इसके बाद मैं ले रही हूँ यहाँ पे अजवाइन। अजवाइन को हम हथेली पे रख के अच्छी तरीके से क्रश कर लेंगे और क्रश करने के बाद हम इसे इसमें डालेंगे। अब इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी हरी धनिया, मैंने जिसे अच्छे से काट के ले लिया है बारीक बारीक। इसके बाद हम सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स करेंगे कुछ इस तरीके से। फिर इसके बाद मैं टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल रही हूँ, आपको जितना पसंद है आप डाल सकते हैं। फिर अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। फिर मैं यहाँ पे ले रही हूँ, मैंने यहाँ पे एक उबली हुई आलू लेके इसे अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। फिर इसे डाल के मैं पहले इसे अच्छे से आलू और सारे मिश्रण को अच्छे से मिक्स कर लूँगी। हम इसमें अभी पानी नहीं डालेंगे क्योंकि आलू में ऑलरेडी मॉइस्चराइज होता है। फिर इसके बाद हम इसमें दो स्पून तेल लेंगे और तेल डालने के बाद हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे कुछ इस तरीके से। फिर इसके बाद हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसे अच्छे से एक डो की तरह हम गूँथ लेंगे। तो चलिए मैं यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा पानी इसमें ऐड करती रहूँगी और इसे एक डो की तरह गूँथ लूँगी। तो देखिए ये एकदम रेडी है। मैं अब यहाँ पे थोड़ा सा तेल ऊपर से डाल लूँगी और इसे अच्छे से थोड़ा सा मसल दूँगी। फिर इसके बाद मसलने के बाद हम इसे कम से कम दस मिनट तक रेस्ट पे रख देंगे। तो चलिए मैं रख दे रही हूँ। दस मिनट लगभग पूरे हो चुके हैं, तो चेक कर लेते हैं। तो हमारा आटा अच्छे से सेट हो चुका है। तो अब मैं इसमें से एक लोई ले रही हूँ और इसे हम एक पेड़े का शेप देंगे गोल गोल और फिर इसकी हम अच्छे से पूड़ी बेल लेंगे। तो चलिए मैं पूड़ी बेलना शुरू करती हूँ। तो मैं इस पर थोड़ा सा तेल लगा ले रही हूँ। हम यहाँ पे आटे का यूज़ नहीं करेंगे, तेल से ही हम इसे अच्छे से बेल लेंगे। तो मैं इसे पूड़ी की तरह अच्छे से बेल ले रही हूँ और मैंने तेल गरम होने के लिए गैस पे चढ़ा दिया है। तो देखिए हमारी पूड़ी बेल के तैयार है और हमारा तेल भी अच्छे से गरम है। तो हम अपने पूड़ी को अच्छे से तेल में डालेंगे। तो देखिए हमारी पूड़ी अच्छे से हम इसे फ्राई करेंगे इसी तरह से घुमाते घुमाते। तो लगभग हमारी फू-, पूड़ी फूलने लगी है। अब जब ये फूल जाए तो हम इसे पलट देंगे दूसरी तरफ। तो चलिए मैं इसे पलट लेती हूँ।
और दूसरी तरफ भी हम इसे अच्छे से पका लेंगे। तो देखिए अच्छे से फूल के एकदम अच्छे से रेडी है क्रिस्पी होके। तो अब मैं इसे अब निकाल लेती हूँ। फिर मैं देखिए दूसरी भी पूड़ी मैंने इसमें डाली है, इसे भी हम अच्छी तरीके से पका लेंगे और अच्छे से फ्राई होने देंगे। तो देखिए ये भी रेडी है। अब मैं इसे तेल के बाहर निकाल लेती हूँ। तो देखिए हमारी आलू पूड़ी एकदम रेडी है सर्व करने के लिए। मैं इसे अचार से सर्व कर रही हूँ। अगर आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई रेसिपी के।